लेखें है। उनके तो बड़ी इंटर्स्टिंग बात है। जनता अदनी जी को मोदी जी से directly correlate कर रही है। मोदी जी की हए हस्टॉक मार्केट केटेब भया अदनी जी गए। मतलब टारिक्ट रिलेशन्शिप है कर अपagshan की this election has said, the country has unanimously and clearly stated, we do not want Mr. Narendra Modi and Mr. Amit Shah to be involved in the running of this country. We do not like the way they have run this country. We do not appreciate the way they have attacked the constitution. We do not appreciate the way they have run this country for the last 10 So that is a huge message to Mr. Nariyendra Modi. I'd like to thank everybody who has participated in this election. I am extremely proud of the people of India. I am extremely proud of the people who have resisted this onslaught on the Constitution. Alexandran, Church of Man, Vladimir, morals and customs in the Chinese. Since I was adamant at the end of this, I was goblin Chinese, wrongе, kianasoxi, the Growing resolute order. है इन लोगों ने इस Constitution को बचाया है इस Constitution यह Constitution देश की देश की अवाज है बहुत सारे लोग ने इसको नहीं बचाया चुप रहे गए थे मगर हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोग सबसे कमजोर लोग खड़े हो गए और उन्होंने इस Constitution को बचाया मैं उनका धनेवाद करना चाहता हूं उनके उनसे कहना चाहता हूं कि Congress Party आपके साथ खड़ी है जो हमने आपको वाइदे किये थे हम वो वाइदे आपके लिए पूरे करेंगे जाती जनगरना तो कॉंग्रिस नी प्रेज इस कांफिरेंस ती राहुल गांधी ने तमें लायू साम्भ्या जे प्रकारे तैमने जन्तानों प्रतिस्ताद मड़्यो छे तैने लेने तमने जन्तानों आभार व्यक्त कर्यो अने इंडिया गटबंधन नुझे पर्फोमंस रहू छे जन्ता जे विश्वास तैमना पर आपकारी पक्षो छे तैमना चांदार प्रदेशन अने सहकार ने लेने पर आभार व्यक्त कर्ता राहूल गांधी आपने जनावी देए पांसो ताली सीट पर थी पांसो बाताली सीट ना जे एक बादे कांख डास्ता मया विरेहार्शुर् सक्षिए नुवाडिक्टा सื करेंज कर्दक हाय झाई जी जी आट तैमेंने से ऐुविर पूलिएंड ट्वानिह ळिश्ец है प्रदेश में तरिय हम ये तैमने सीटरवी ल्यक्त कर्दाउ। सब्साइब? तो अगर आप लोग विपक्ष में बैठते हैं और सरकार बनाने कि पहल नहीं करते हैं क्योंकि नंबर wenn ए और इंडिया एलाइस को अगर पहल नहीं करते हैं तो कैसे उनको आप आगे उनकह दो लाने के लिए आगे आप आएंगे वो ही सवाल आप मतलब दूसरे तरीके से पूछ रहे हो, कल डिसाइड होगा, इंडिया गटबंधन की मीटिंग है, कल हमारा लाइन्स डिसाइड करेगा, बड़ी फाइन लाइन है, तो जो इंडिया गटबंधन डिसाइड करेगा, उस पे हम एक्शन लेंगे. चैनल, खरगे साब भी आप से पूछना चाते थे कि यहां पे बीजेपी में जश्न हो रहा है, और उनके साब से एंडिया को मिजोरिटी मार्क से उपर मिला है, तो एंडिया सरकार बना रही है, तो यहां पे क्या आपको लगता है कि आपने का नैतिक अधार पे प्रधानमंत नरेंद मोदी को नहीं बने रहना चाहिए, क्या आपको लगता है कि बीजेपी में भी खेमे बंदी होगी इसको लेके, और क्या खुद नरेंद मोदी को यह फैसला लेना चाहिए, देखिए, अभी राहूल गांदी जी ने आपके सामने सपस्ट किया, जब तक हम अपने अ उनसे भी किस तरीके से हम बात करके अपने को मिजौर्टी बना सकते हैं, वो देखींगे, सारे स्टाटीज़ अगर यहीं मैं बोलूंगा, फिर मोदी जी हुशार हो जाएंगे, इसलिए जराम जी, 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 खरगे साब ने का कि हम जनादेश को सुईकार करते हैं, जनादेश इंडिया गटबंधन के लिए क्या है, विपक्ष में बैठने के लिए या सरकार बनाने की कोशिश करने के लिए, और अब डिसाइड करना है कौन सी सीट पे मैं रहूंगा थोड़ा पूछूंगा और फिर डिसाइड करूंगा दोनों सीटों मैं तो नहीं रह सकता हूं बट अभी डिसाइड नहीं किया है राउल जी राउल जी भारत जोड़ो यात्रा के लिए जब आप निकले थे तब से लेके अब तक काफी काफी लंबी यात्रा रही काफी बीच में उतार चड़ाओ आए अब सव कहां कड़ा आपने चुआ है 2009 में जब इसी तरह का मेंडेट आया था तो पार्टी के अंदर दो राए थी एक हम विपक्ष में रहें पार्टी मजबूत करें या सरकार के साथ जाए 2009 में 2009 में 2009 में दोबारा जब वहुमत मिला था तब एक रहे थी कि आप विपक्ष की पॉलिटिक्स करके पार्टी को मजबूत करें ऐसे कोई रही नहीं थी या आपकी रोंग इंफिर्मिशन आप अब मैं पूछ रहा हूँ अब आपसे पूछ रहा हूँ दो चीज़ है दो हम एक कोलिशन के भाग हैं ठीक है कॉंग्रेस पार्टी है बाकी पार्टिया है और उनके साथ अभी हमारा डिसकाशन नहीं हुआ है हमने बैया शांत हो जाए हमने उनसे कहा था इंडिया पार्टनर से कहा था कि चुनाओ के बाद पांच तारी को हमारी मीटिंग होगी और उस मीटिंग में हम यह जो सवाल है इसको डिसाइड करेंगे तो सच मुच में इस सवाल का जवाब आज हमारे पास है नहीं कल होगा कि अमेठी में आपके लिए कहा गया कि राहूल गांदी ने अपने पीए को चुनाओ लड़ा दिया अब उन्हीं कि शोरी लाल शर्मा ने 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 देखिए बीजेपी बीजेपी लोगों को रिस्पेक्ट नहीं करती है और आज उन्हीं कि शोरी लाल ने तमीज से ब कि अमेठी में कॉंग्रेस पार्टी के लिए काम कर रहे हैं और उनका अमेठी की जनता के साथ रिष्टा है शायद बीजेपी के लोगों ये बात समझ नहीं आई थी कि कि शोरी लाल शर्मा जी अमेठी से बहुत क्लोसली कनेक्टिड वियकती हैं और इसलिए उनकी जीत नि पीएं हैं स्टनों हैं ये बिल्कुल गलत हैं ये ओफिंसिव हैं ये नहीं कहना चाहिए राहुल